हाय फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम दो नए Ramsar Sites को डिस्कस करेंगे, जिसमें पहला है महाराष्ट्र का Lonar Lake और दूसरा है Sur Sarovar उत्तर प्रदेश का। इन दोनों को नए Ramsar Sites के रूप में रिकॉग्नाइज़ किया गया है, डेजिग्नेट किया गया है। तो आज इन दोनों को हम लोग डिस्कस करेंगे। Ramsar Sites क्या होते हैं? Ramsar Sites उन साइट्स को बोलते हैं जिनके वेटलैंड्स का इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस हो। वेटलैंड्स यानी हिंदी में आर्द्र भूमि को कहते हैं। तो वेटलैंड्स का रोल इकोलॉजी और Environment में काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है और जो भी वेटलैंड इंटरनेशनल यानी अंतर्राष्ट्रीय महत्व के होते हैं उनको कंट्रीज़ Ramsar Sites के रूप में डेजिग्नेट करती है। रामसर नाम आया है ईरान के एक शहर से, जहां पे इंटर गवर्नमेंटल ट्रीटी साइन हुई थी 2 फरवरी 1971 को। तो इस दिन के बाद से कंट्रीज़ Ramsar Sites डेजिग्नेट करती है अपने अपने देश में। आज के दौर में इस ट्रीटी में करीब 170 से ज़्यादा कंट्रीज़ हैं और ये वेटलैंड्स Environment में काफ़ी अहम रोल प्ले करते हैं। तो Lonar Lake महाराष्ट्र का और Sur Sarovar यूपी का, इन दोनों को Ramsar Sites के रूप में रिकॉग्नाइज़ किया गया है। वेटलैंड्स को किडनीज ऑफ the earth भी बोलते हैं क्योंकि ये वाटर को प्योरीफाई करने का काम करते हैं। आप ये Environment मिनिस्टर प्रकाश जावड़ेकर का ट्वीट देखो, इसमें ये जानकारी दे रहे हैं कि Lonar Lake जो कि अपने पिंक होने के वजह से इस साल चर्चा में रहा था और Sur Sarovar जो कि आगरा के पास है, जिसको कीठम झील के नाम से भी जाना जाता है, उसको पर्यावरण मंत्रालय ने रामसर साइट के रूप में रिकॉग्नाइज़ किया है। इसके साथ इंडिया साउथ एशिया में सबसे ज़्यादा Ramsar Sites वाला कंट्री बन गया है। तो वीडियो में आगे बढ़ें इससे पहले बता दूं, मेरा नाम है आकाश और आप देख रहे हैं backbenchers guru. अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन का बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ऐसे ही वीडियोस के लिए। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि Lonar Lake क्या है। जैसा कि मैंने आपको बताया, Lonar Lake इस साल अपने पिंक होने की वजह से चर्चा में रहा था। इंडिया का एकमात्र क्रेटर लेक है। आगे हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे Lonar Lake को। तो इसको जो कि महाराष्ट्र के बुल्ढाना जिले में है, एक रामसर साइट के रूप में रिकॉग्नाइज किया गया है। दूसरा है Sur Sarovar यानी कीठम झील जिसको बोलते हैं, आगरा के पास है, इसको भी एक Ramsar Sites के रूप में रिकॉग्नाइज किया गया है। तो Ramsar Convention क्या है? जैसा कि मैंने आपको बताया, इसको कन्वेंशन ऑन वेटलैंड्स भी बोलते हैं, यानी आर्द्र भूमि पे जो कन्वेंशन हुआ था उसको Ramsar Convention के नाम से भी जाना जाता है। और ये कब साइन हुआ था? 2 फरवरी, क्योंकि सारे एग्जाम्स में कभी ना कभी ज़रूर पूछा जाता है, तो एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है Ramsar Sites. तो 2 फरवरी 1971 को ये कन्वेंशन साइन हुआ था और इंडिया में ये फोर्स में कब आया था? 1 फरवरी 1982 को, मतलब 1 फरवरी 1982 को ये इंडिया में फोर्स में आया था। तो ये भी आपको याद रखना है। वेटलैंड का काम वाटर को प्यूरिफाई करना है, वहाँ पे अबंडेंट अमाउंट में फिशरीज मिलती है, ग्राउंड वाटर को रिचार्ज करता है, वाटर को प्यूरिफाई करता है, फ्लड से बचाता है, इरोजन को कंट्रोल करता है और क्लाइमेट में एक बहुत ही अहम योगदान देता है। तो वेटलैंड इसलिए ज़रूरी है। अब आते हैं ये जो Lonar Lake है ये क्या है। Lonar Lake is located, आप ये देखो Lonar Lake जो है वो महाराष्ट्र के बुल्ढाना ज़िले में है। Lonar Lake कैसे बना था? एक मेटियोराइट यानी स्पेस से जो डेब्रीज आते हैं या फिर बड़े बड़े चट्टान आते हैं वो आके पृथ्वी पे गिरा था, अर्थ पे गिरा था 50,000 साल पहले। उसी की वजह से यहाँ पे एक डिप्रेशन हुआ, उसके बाद पानी इकट्ठा होने की वजह से Lonar Lake बना था। और ये लेक यूनिक इसलिए है क्योंकि ये एल्कलाइन और सलाइन है। तो इसका एक यूनिक प्रॉपर्टी है कि ये जो लेक है ये एल्कलाइन है, मतलब बेसिक नेचर का है और इसमें सॉल्ट की मात्रा बहुत ही ज़्यादा है, इसलिए एल्कलाइन होने की वजह से इसको सोडा लेक भी बोलते हैं। और ये काफ़ी यूनिक किस्म का लेक है जिसमें एक यूनिक किस्म के माइक्रो ऑर्गेनिजम्स पाए जाते हैं। जब ये पिंक हुआ था तब इस पर काफ़ी ज़्यादा रिसर्च हुए थे। पिंक होने के बाद रिसर्च में ये पता चला कि इसके पिंक होने का कारण एक हेलो आर्किया माइक्रोब था। हेलो आर्किया माइक्रोब का मतलब होता है जो सॉल्ट लविंग माइक्रोब है, जिनको नमक पसंद है, ऐसे बैक्टीरिया और ऐसे माइक्रोब इसमें ग्रो करे थे। इसके बाद इसका कलर बदलना स्टार्ट हुआ था क्योंकि ये हेलो आर्किया माइक्रोब ये पिंक कलर के पिगमेंट छोड़ते हैं, जिसकी वजह से इस लेक का रंग पिंक हो गया था। ठीक है, ये हमेशा से पिंक नहीं था, ये रिसेंटली ये पिंक हुआ था। तो आप इस लेक का पिक्चर अपने स्क्रीन पे देखो। 50,000 साल पहले ये मिटियोर आया था और इसने अर्थ को हिट किया था। बहुत सारे मिटियोर जल जाते हैं Environment के फ्रिक्शन की वजह से, लेकिन बहुत सारे में इतनी एनर्जी होती है कि वो अर्थ को आके हिट करें। तो ये प्लिस्टोसीन इपॉक की घटना है। जियोलॉजिकल टाइम स्केल पे अभी होलोसीन इपॉक चल रहा है, इसके पहले वाला जो इपॉक था प्लिस्टोसीन इपॉक, इसमें ये मेटियोर हिट किया था। तो ये ओनली क्रेटर लेक है भारत का, तो इसलिए भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा इसको national geo heritage monument announce किया गया था 1979 में। तो ये लेक को अभी रिसेंटली Ramsar Sites के रूप में डेजिग्नेट किया गया है। इसके बाद इसको और अच्छी तरह से कंजर्व किया जाएगा। दूसरा है Sur Sarovar लेक, इसको कीठम लेक भी बोलते हैं, कीठम झील के नाम से भी मशहूर है। ये आगरा से 20 किलोमीटर की दूरी पे है और यहाँ पे काफ़ी सारी माइग्रेटरी बर्ड्स आती हैं और ये यमुना का रिवराइन बेल्ट में आता है। और Sur Sarovar का नाम सूरदास जो भक्ति पोएट थे उनके नाम पे रखा गया है, क्योंकि ऐसा बोला जाता है लोकल के द्वारा कि उनको यहाँ की ब्यूटी बहुत ज़्यादा पसंद आ गई थी। ये सब एग्ज़ाम्स के लिए भी इम्पॉर्टेंट है, इसलिए ध्यान से सुनिएगा। तो ये Sur Sarovar लेक कीठम झील को यूपी का रामसर साइट रिकॉग्नाइज किया गया है और जो Sur Sarovar बर्ड सेंचुरी है उसको 1991 में यूपी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के द्वारा रिकॉग्नाइज किया गया था। तो ये हुआ यूपी का। यूपी में पहले से ही बहुत सारे Ramsar Sites हैं, ये आप अपने स्क्रीन पे लिस्ट देखो और एग्जाम्स के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो दो Ramsar Sites ऐड हुए हैं इसके बाद Ramsar Sites टोटल इंडिया में 41 हो गए हैं। ठीक है, रिसेंटली बिहार में काबरताल वेटलैंड को, जो कि बेगूसराय डिस्ट्रिक्ट में है, और आसन कंजर्वेशन रिजर्व जो कि उत्तराखंड के देहरादून में है, इन दोनों को भी Ramsar Sites के रूप में डेजिग्नेट किया गया था। इन दोनों को भी शॉर्ट में आइए डिस्कस कर लेते हैं। काबरताल वेटलैंड बेगूसराय बिहार में पड़ता है। ये बिहार का पहला वेटलैंड साइट है और इसको कांवर झील के नाम से भी बोला जाता है, जाना जाता है। तो कांवर झील ये इंडो गैंजेटिक प्लेन्स में पड़ता है। बाढ़ के टाइम, बारिश के टाइम ये काफ़ी फ्लडेड हो जाता है, पानी 1 से 1.5 मीटर डीप हो जाता है, लेकिन वही ड्राई सीज़न में ये सूखने लग जाता है। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे प्लांट स्पेसीज, एनिमल स्पेसीज और काफ़ी वर्नरेबल स्पेसीज भी देखने को मिलेंगी। और ये जो सेंट्रल एशियन जो बर्ड, माइग्रेटरी बर्ड आती हैं वो यहाँ पे रेस्ट करती हैं और यहाँ पे माइग्रेटरी बर्ड्स भी आपको देखने को मिलेंगी। ये one of the abundant fisheries ground है, फिश बायोडाइवर्सिटी के लिए भी काफ़ी फेमस है। तो इसलिए काबरताल वेटलैंड या फिर कांवर झील इम्पॉर्टेंट हो जाता है और इसको रिसेंटली वेटलैंड साइट्स के रूप में डेजिग्नेट किया गया था Environment मिनिस्ट्री के द्वारा। ठीक है, यहाँ पे आपको क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पेसीज जो देखने को मिलेंगे उसमें से red headed vulture, white rumped vulture, Indian vulture, दो वाटर बर्ड भी आपको देखने को मिलेंगे, सोशिएबल लैपविंग, बेयर पोचार्ड। और ये एरिया इसलिए वर्नरेबल है क्योंकि यहाँ पे वाटर ड्रेनेज की समस्या है, वाटर एब्स्ट्रैक्शन की समस्या है, डैमिंग की समस्या है। तो इन सब समस्याओं की वजह से इसको रामसर साइट डेजिग्नेट किया गया और इसको कंजर्व करना चाहती है मिनिस्ट्री ऑफ Environment. ठीक है, अब आते हैं जो उत्तराखंड में आसन कंजर्वेशन रिजर्व है। ये आसन रिवर और ये जो यमुना रिवर है इसके कन्फ्लुएंस पे जो आसन बराज है वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे रिवराइन और फॉरेस्ट इकोसिस्टम यहाँ पे देखने को मिलेगा। यहाँ पे इंडेंजर्ड स्पेसीज जैसे ruddy shelduck, red crested pochard आपको देखने को मिलेंगे। ये सब एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ठीक है, ये 4.44 किलोमीटर में फैला हुआ है देहरादून डिस्ट्रिक्ट में और one of the first Ramsar sites है उत्तराखंड का, तो इसलिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। आसन कंजर्वेशन रिजर्व उत्तराखंड और कांवरताल वेटलैंड जो बेगूसराय बिहार में है, इसको ऐड करने के बाद टोटल Ramsar Sites 39 हो गए थे। उसके बाद ये जो दो रिसेंट ऐड किए गए हैं, Sur Sarovar लेक और ये जो Lonar Lake है, इन दोनों को ऐड करने के बाद इंडिया में अभी टोटल 41 Ramsar Sites हैं करेंटली। ये नंबर इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर गवर्नमेंट नंबर चाहे तो और ज़्यादा ऐड साइट्स कर सकती है, इससे नंबर पे ध्यान नहीं देना है। इन साइट्स में कौन कौन सी यूनिक इकोसिस्टम है, कौन कौन से इंडेंजर्ड और वनरेबल स्पीसीज़ हैं, वो हमारे एग्जाम्स के लिए ज़्यादा ज़रूरी हैं। तो होप करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस वीडियो का PDF चाहिए तो backbenchers guru official Telegram channel को ज्वाइन कीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप लर्निंग एंड जय हिंद।